आजकल के पेरेंट्स के लिए सबसे मुश्किल देना ही एक्टिविटी रीइंफोर्सर है, क्योंकि उनके पास टाइम नहीं होता है। पर सबसे ज़्यादा साइकोलॉजिकली बच्चे को सबसे ज़्यादा आपके पैसों से, आपके पैसों से खरीदी हुई चीज़ों से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका टाइम। नमस्कार पेरेंट्स, मैं हूँ डॉक्टर दीपेश प्रजापति, डेंटिस्ट सिर्फ बच्चों का, जयपुर राजस्थान से। आइए इस वीडियो में बात करते हैं कि कैसे ब्राइब और रिवॉर्ड अपन स्मार्टली यूज़ कर सकते हैं बच्चे का एक अच्छा बिहेवियर बनाने में। हम लोगों को बहुत बार बच्चे को एक रिश्वत देनी पड़ती है कि तुम ये काम कर लो तो मैं तुम्हारे लिए ये कर दूंगी या मैं तुम्हारे लिए ये ले आऊँगा। तो ये कई बार ऐसा है क्या ब्राइब की तरह एक्ट करता है और ये वाली टेक्निक ज़्यादा दिन तक काम नहीं करती, इसलिए इसको ब्राइब बोला जाता है कि अपन बच्चे को रिश्वत दे रहे हैं कि तुम कमरा साफ कर दो तो मैं तुम्हें चॉकलेट दूंगी। मैं बच्चों का डेंटिस्ट होने के नाते अगर मैं बच्चों को ये बोलने लग जाऊँ अगर आप मुंह खोल दोगे तो मैं आपको ये स्टिकर दे दूंगा। ब्राइब के साथ प्रॉब्लम ये होता है कि आप एक नेगेटिव बिहेवियर को रीइंफोर्स कर रहे हैं कि अच्छा आप ये नहीं करोगे तो मैं तुमको ये दे दूंगी। पहले से ही डिसाइड हो जाता है कि बच्चे को एक रिश्वत मिलने वाली है, फिर इवेंचुअली बच्चा उस रिश्वत की साइज से बोर हो जाता है। जैसे आप एग्जांपल मान लीजिए, आपने उसको बोला कि मैं तुम्हें चॉकलेट दूंगी, अब वो उस साइज़ की चॉकलेट पे बच्चा प्रॉब्ली उसी साइज़ की चॉकलेट के लिए चार से पाँच बार काम कर लेगा। उसको लगेगा ये चॉकलेट तो मुझे मम्मी ऐसे ही दे देती है, फिर उससे कुछ बड़ा मांगेगा, बड़े साइज़ की चॉकलेट मांगेगा या मे भी कुछ और मांगेगा और आपकी वो ब्राइब काम करनी बंद कर देगी। बच्चा, जैसे आप समझिए, बच्चा मॉल में आप घूमने शॉपिंग जा रहे हैं, बच्चे को एक टॉय कार दिख गई, बच्चे ने कहा मुझे वो टॉय कार दिला दो और आप उसको टॉय कार नहीं दिला रहे हैं, और फिर वहीं बच्चा फर्श पे फर्श पे लौट के जोर जोर से रोने लग जाएगा कि टॉय कार दिला दो, टॉय कार दिला दो, और आपको लगेगा ये यहाँ पे सीन क्रिएट कर रहा है और आप उसको टॉय कार दिला देंगे। अब देखिए यहाँ पे उस बच्चे को क्या लगा कि मेरे रोने से मेरे को ये चीज़ मिल गई और आपने उसको एक रिश्वत की तरह काम कर लिया। तो ऐसे बच्चों को आपको नेगेटिव बिहेवियर को रीइंफोर्स नहीं करना है। बच्चा कुछ गलत कर रहा है तो उस चीज़ के लिए आपको रिश्वत नहीं देनी है और शुरू से डिसाइड करके तो पहले बिल्कुल भी नहीं देनी है। अगर यही चीज़ बच्चे को आप दूसरे तरीके से प्रेजेंट करेंगे कि बच्चे को बिना बताए, बिना कुछ प्रॉमिस करे अगर कुछ गिफ्ट मिलता है, कोई रिवॉर्ड मिलता है, तो वो वो बच्चे को बहुत ही अच्छा लगता है और ये साइकोलॉजिकली भी बेटर काम करता है। जैसे मैं मेरे क्लिनिक में बच्चे को ये पता रहता है कि अगर मैं यहाँ पे अच्छे से बिहेव करूँगा तो मुझे डॉक्टर कुछ ना कुछ देंगे। हालांकि वो मटेरियलिस्टिक रिवॉर्ड होता है, उनको पता रहता है कि मेरे पास यहाँ पे गिफ्ट का कटोरी है, पर मैं इससे पहले इसके बारे में कुछ भी बात नहीं करता। मेरे पेशेंट्स को मैं ऐसे नहीं बोलता कि आप मुंह खोल लो, अच्छे से काम करा लो तो मैं आपको गिफ्ट दूंगा। मैं उनको ब्राइब नहीं करता, पर मेरे पेशेंट्स, मेरे बच्चों, जो छोटे बच्चे पेशेंट्स होते हैं, उनको ये पता होता है कि अगर मैं अच्छे से डॉक्टर का कहना मानूंगा तो मुझे यहाँ पे कोई ना कोई प्राइज़ मिलेगा जो कि रिवॉर्ड होता है। इसमें अब रिवॉर्ड के भी बहुत सारे तरीके होते हैं। मटेरियलिस्टिक रिवॉर्ड हो सकता है, आप स्टिकर दे सकते हो, पेंसिल दे सकते हो, चॉकलेट टॉफ़ी दे सकते हो। मैं बच्चों का डेंटिस्ट होने के नाते चॉकलेट टॉफ़ी तो मेरे क्लिनिक पे नहीं देता हूँ और मन, खाने के लिए भी मना करता हूँ, पर मेरे पास स्टिकर्स होते हैं, कलरफुल पेंसिल्स होती हैं, कलरिंग बुक्स होती हैं, बबल्स होते हैं, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो मैं बच्चों को देता हूँ और जिसके बच्चों को चाव होता है मेरे पास वापस आने के लिए और वो अच्छे मूड से आते हैं और अच्छे मूड से जाते हैं। तो बीइंग एज अ पेरेंट आप भी ऐसे कुछ तरीके अपना सकते हैं। अब इसमें आप रिवॉर्ड क्या क्या दे सकते हैं उस पर भी थोड़ा सा छोटे सा बात कर लेते हैं। रिवॉर्ड देखिए, आप एक मटेरियलिस्टिक रिवॉर्ड भी दे सकते हैं कि आप बेटा कमरा साफ कर लो और आप उसको कोई स्टिकर ला के दे रहे हैं, कोई चॉकलेट ला के दे रहे हैं। सबसे बढ़िया साइकोलॉजिकली रिवॉर्ड ये माना जाता है, या तो आप उसकी तारीफ़ कर दो, जैसे आपने उसकी पीठ थपथपा के बोल दिया वाह बेटा आपने बहुत अच्छा काम किया। इस चीज़ को कोई कोई भी चीज़, कोई भी खरीदा हुआ सामान रिप्लेस नहीं कर सकता। उससे भी अच्छा रीइंफोर्सर ये माना जाता है, रिवॉर्ड ये माना जाता है कि आप बच्चे के साथ एक्टिविटी कर रहे हैं, जिसको एक्टिविटी रीइंफोर्सर बोला जाता है। मतलब बच्चे ने आपके अनुकूल काम किया है, आप उसको पार्क में ले जाके झूला ला रहे हैं। आजकल के पेरेंट्स के लिए सबसे मुश्किल देना ही एक्टिविटी रीइंफोर्सर है, क्योंकि उनके पास टाइम नहीं होता है। पर सबसे ज़्यादा साइकोलॉजिकली बच्चे को सबसे ज़्यादा आपके पैसों से, आपके पैसों से खरीदी हुई चीज़ों से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका टाइम। तो अगर आप बच्चे को आप आपका टाइम दे रहे हैं तो इससे बढ़िया बच्चे के लिए कुछ भी नहीं हो सकता, उसके साइकोलॉजिकली डेवलपमेंट के लिए और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं हो सकता। छोटे छोटे बच्चे समझते हैं कि उसका पेरेंट उसको टाइम दे रहा है और ये सबसे अच्छा रिवॉर्ड होता है। कोई भी आपको बच्चे से काम करवाना है तो उसको इस तरह के रिवॉर्ड्स दीजिए जो साइकोलॉजिकली अच्छे हों। मटेरियलिस्टिक रिवॉर्ड भी दे सकते हैं पर वो एक अच्छे रिवॉर्ड नहीं माने जाते हैं। सोशल आपने उसकी तारीफ़ कर दी, एक्टिविटी या उसके साथ आपने कुछ खेल लिया, तो ये सबसे अच्छा रिवॉर्ड माना जाता है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि रिश्वत देना और रिवॉर्ड देने में क्या फ़र्क है। बच्चे को ब्राइब ना करें, बच्चे को हमेशा रिवॉर्ड दें। मैं बच्चों का डेंटिस्ट होने के नाते बच्चों की साइकोलॉजी को थोड़ा पढ़ता हूँ, समझता हूँ और अपने डेंटल क्लिनिक में अप्लाई भी करता हूँ। आप इस विषय में मेरे से कुछ राय लेना चाहते हैं तो आप ऊपर दिए हुए ईमेल आईडी या फिर नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मैं मेरे कैपेसिटी के अनुसार आपको हेल्प करने की ज़रूर कोशिश करूंगा। धन्यवाद।